हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं ज्ञान सेतु सुबोध के गणित भाग को। जी हाँ दोस्तों, गणित में मैंने पेज नंबर 69 तक पढ़ा दिया है, तो आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 70 और पेज नंबर 71, मतलब पेज नंबर 70 और पेज नंबर 71। तो चलिए शुरू करते हैं, समय बर्बाद ना करते हुए। तो आज का जो हमारा क्लास है वो अभ्यास कार्यपत्र नौ कक्षा छः से है, और आप लोग जानना ही अगर चाहते हैं सर पेज नंबर कितना, तो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि वो पेज नंबर आज का आपका सत्तर है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका जो पहला सवाल है वह दिख रहा है आप लोगों के आपके अपने स्क्रीन पे। सवाल क्या है पढ़िए आप लोग मेरे साथ। सवाल में दिया गया है निम्नलिखित संख्याओं की तुलना करें, उनको छोटा बड़ा या बराबर चिन्ह में से उपयुक्त चिन्ह खाली बॉक्स में लिखिए। ओके, then we start. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये भी तीन बटा आठ है, ये भी माइनस में है, ये भी तीन बटा आठ है, ये भी माइनस में, तो दोनों क्या है? बोलेगा सर इसमें दोनों बराबर हैं, तो क्या प्रॉब्लम है जो दोनों बराबर हैं, तो बीच में दे दो बराबर। अगला है देखिए माइनस दो बटा सात, आपको पता है कि माइनस वाला चीज़ छोटा होता है, इसको छोटा दे दिए। यहाँ पे दो बट माइनस दो बटा नौ है, यहाँ पे चौदह, तो इसको काटे तो माइनस दो बटा नौ ही रहेंगे, इसको काटेंगे तो सात बटा माइनस नौ आ जाएंगे। तो बड़ा कौन है, जो माइनस में छोटा होता है, मतलब कि ये वाला हो गया आपका बड़ा। ओके, तो चलिए इसको हटा लेते हैं। अगला है देखिए यहाँ पे है तीन माइनस तीन बटा दो और यहाँ पे है माइनस दो बटा तीन, कैसे बराबर करें तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, तीन तिया नौ, माइनस नौ बटा छः और यहाँ पे हो जाएंगे माइनस चार बटा छः। कौन बड़ा हो जाएंगे, माइनस चार बटा छः होंगे कि नहीं, बोलिएगा हाँ सर होंगे बड़े, तो इसमें बड़ा हो गया आपका ये, तो ये आपका हो गया यहाँ तक कंप्लीट। तो चलिए अगला देखते हैं, हमारा जो सवाल नंबर दो है वो क्या दिया गया, दिया है निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के बीच पांच परिमेय संख्याएं लिखिए। तो इनके बीच में पांच परिमेय संख्या लिखने हैं, तो नौ आठ सात और छः, पाँच नहीं आ रहा तो एक काम कीजिए आप दोनों को दो दो से गुना कर दीजिए। जब इसको दो से गुना कीजिए कितने हो जाएंगे, तो माइनस बीस बटा दस, इसको कीजिएगा तो माइनस दस बटा दस, तो हमें दो माइनस बीस बटा दस और माइनस दस बटा दस के बीच में पाँच लिखने, चलिए लिख दीजिए क्या होंगे, एक एक करके लिखने हैं। माइनस उन्नीस बटा दस हो जाएंगे, माइनस अठारह बटा दस हो जाएंगे, माइनस सत्रह बटा दस हो जाएंगे, माइनस सोलह बटा दस हो जाएंगे, माइनस पंद्रह बटा दस हो जाएंगे यहाँ पे इसके आंसर।
ठीक है, तो चलिए बनाते हैं आगे। दिया है माइनस तीन बटा चार और माइनस एक बटा चार के बीच में लिखने हैं। तो आप इन्हें क्या कीजिए, दोनों को चार चार से गुना कर दीजिए। तो ये हो चार से गुना करेंगे तो माइनस बारह बटा सोलह, चार से गुना करेंगे तो माइनस चार बटा चार। तो इनके बीच में पाँच लिख रहे हैं तो पाँच लिखेंगे। चलिए क्या होंगे, ग्यारह दस ये सब हो जाएंगे। तो पहला हो जाएगा माइनस ग्यारह बटा सोलह, माइनस दस बटा सोलह, माइनस नौ बटा सोलह, माइनस आठ बटा सोलह, माइनस सात बटा सोलह। ठीक है, तो ये हो गए आपके यहाँ पे इसके सही जवाब। आप लोग इसे नोट करते चलिए। अगला जो सवाल है वो आपको दिख रहा है आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम मतलब बढ़ते क्रम, पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा, ये हो गए आपके आरोही क्रम। ओके, तो चलिए इसे लिखते हैं। तो इसे लिखने के लिए क्या करेंगे, आप सभी को पहले ही बता चुके हैं। तो सबसे पहले आपको नीचे बराबर करने हैं, तो आप इसको दो से गुना कीजिए ऊपर नीचे, इसको पाँच से गुना कीजिए ऊपर नीचे, इसको दो से ऊपर नीचे गुना कीजिए। मतलब कि आप इसे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे माइनस चार बटा दस, माइनस पंद्रह बटा दस और माइनस दो बटा दस। तो सबसे छोटा माइनस पंद्रह बटा दस, माइनस चार बटा दस और माइनस दो बटा दस। तो चलिए इसे लिख लेते हैं। आरोही क्रम में सबसे छोटा कौन हो गया, बिल्कुल सही, माइनस तीन बटा दो सबसे छोटा हो गया। उससे छोटा कौन हो गया, माइनस दो बटा पाँच, और सबसे बड़ा माइनस एक बटा पाँच। तो ये हो गए आपके यहाँ पे सही जवाब। ठीक है, तो चलिए इसे भी थोड़ा छोटा कर लिया जाए। अब यह ठीक है। अगला सवाल देखिए, इसी तरह से आपको दिए गए हैं। क्या करना है, नीचे बराबर करना है। तो क्या करेंगे, इसको तीन से गुना करेंगे, इसको चार से गुना करेंगे, हो जाएंगे ये बराबर। तो कितना हो गया, तीन बटा बारह, ये तो माइनस दो बटा बारह पहले से ही है, और सात चौक अट्ठाईस बटा बारह सबसे छोटा ये वाला, फिर ये, फिर ये। ठीक है, तो चलिए लिखते हैं। तो सबसे छोटा कौन हो गया, तो माइनस सात बटा तीन। उनसे छोटा कौन हो गया, तो माइनस दो बटा बारह, और सबसे थोड़ा बड़ा कौन हो गया, तो एक बटा चार। तो यहाँ पे ये हो गए आपके इसके बिल्कुल सही जवाब। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका अगला सवाल, आप लोगों की स्क्रीन पे दिख रहा है सवाल नंबर चार। और सवाल क्या है, पढ़िए आप लोग मेरे साथ। सवाल में आप लोगों को दिया गया है कि माइनस एक बटा पाँच और एक बटा तीन के मध्य दस परिमेय संख्याएं लिखिए और उन्हें संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। ओके, ठीक है, तो मतलब कि इसे हमें संख्या रेखा पे निरूपित करना है, इनके बीच में दस परिमेय संख्या लिख कर। तो दस परिमेय संख्या लिखने के लिए क्या करते हैं, तो चलिए सबसे पहले हम तीनों के आधार को बराबर करते हैं।
मतलब कि दोनों के हर को बराबर करते हैं। तो क्या करेंगे, इसको तीन से गुना करेंगे तो ये हो गए आपके माइनस तीन बटा पंद्रह और ये आपके हो गए पाँच बटा पंद्रह। ठीक है, तो ये आपके हो गए। तो इनके बीच में हमें दस परिमेय संख्याएँ लिखनी हैं। तो चलिए इनके बीच में दस परिमेय संख्या लिखते हैं और फिर उनको यहाँ पे दर्शाएंगे। तो दस परिमेय संख्या इनके बीच में क्या होगा, चलिए लिखते हैं। तो माइनस दो बटा पंद्रह, माइनस एक बटा पंद्रह, जीरो बटा पंद्रह, एक बटा पंद्रह, दो बटा पंद्रह, तीन बटा पंद्रह, आगे आपके हो जाएंगे चार बटा पंद्रह और पाँच बटे पंद्रह। कितनी संख्या हुई गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ संख्याएं ही हुई हैं। तो आठ ही संख्या हुई, हमें बोला गया था दस संख्या, मतलब कि हमें और संख्याएं चाहिए तो उसके लिए क्या करेंगे, तो देखिए, तो चूंकि हमें और संख्याएं चाहिए तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक काम करना होगा, और वो क्या कि आप दोनों को दो दो से फिर से गुना कर दीजिए। तो माइनस छः बटा तीस और ये हो जाएंगे दस बटा तीस। तो अब हमें इनके बीच में देखने हैं, तो इनके बीच में क्या आएंगे, तो माइनस छः के बाद आता है माइनस पाँच बटा तीस आ जाएंगे, फिर माइनस चार बटा तीस आ जाएंगे, फिर आपके माइनस तीन बटा तीस आ जाएंगे, माइनस दो बटा तीस आ जाएंगे, माइनस एक बटा तीस आ जाएंगे, फिर आपके जीरो बटा तीस यहाँ पे मिल जाएंगे, एक बटा तीस यहाँ पे मिल जाएंगे, दो बटा तीस यहाँ पे मिल जाएंगे, तीन बटा तीस यहाँ पे मिल जाएंगे। चलिए एक बार गिन लेते हैं कितना, उसके बाद बाद फिर आगे लिखेंगे। तो ये आपके हो चुके हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मतलब कि हमें एक और लिखने हैं तो तीन के बाद क्या आते हैं, तो चार बटा तीस। तो ये हमारे दस परिमेय संख्या हो गई इनके बीच में। ठीक है, ओके। तो चलिए अब इसको इसके सही जगह पे रख दिए जाएं। ठीक है, तो चलिए इसे उठा के हम यहाँ पे रख देते हैं, लेकिन हमें इसे संख्या रेखा पे निरूपित करना है। किस पे, तो संख्या रेखा। चलिए पहले एक संख्या रेखा यहाँ पे बना लें।
तो ये हो गई हमारी एक संख्या रेखा, ठीक। इसमें बीच में आपके क्या होंगे, तो जीरो होंगे, और चूंकि हमने तीस भाग में डिवाइड किया तो इधर आपके तीस होंगे, और आदि आपको नहीं देना तो मत दीजिए, ये देना इतना ज़रूरी नहीं है। तो क्या कीजिए, इधर हमको मैक्सिमम आपके कहाँ तक जाने हैं, तो इसमें आपको जाने हैं पाँच से लेके चार तक, माइनस में पाँच प्लस में चार। तो अब इधर एक काम कीजिए कर सकते हैं कि आप यहाँ दे सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक हो गए। इधर भी दे दीजिए एक दो तीन चार पाँच छः, इधर आपके माइनस होते हैं, इधर आपके प्लस होते हैं, ठीक। और जो जो हमारे आए आपको की बार उन्हें यहाँ पे ला के लिख देने हैं। तो चलिए इसे वहाँ ले जाके लिख देते हैं। जीरो को जीरो के सीधा आप रख दीजिए, चूँकि यहाँ पे हम जीरो पहले ही दे चुके हैं, तो इस जीरो की हमें ज़रूरत नहीं, इस जीरो को हम हटा लेते हैं। तो जीरो के जीरो सीधा जीरो दे दिए, तो ये हो गया यहाँ पे आपका आंसर, ठीक है। तो लगभग आपका आंसर यहाँ पे यही होगा। इसमें यहाँ पे जो ये थोड़ा बड़ा हो गया, तो चलिए मैं इसे भी छोटा कर लेता हूँ। कितने हैं यहाँ पे, तो चार बटा तीस, तो ठीक है। तो ये हो गए आपके यहाँ पे आंसर, ठीक है। तो आपको इसी तरह से इसको सजा देने हैं। आपको यहाँ पे एक बटा तीन, दो बटा तीन मेरे यहाँ पे सही से नहीं मिल रहे हैं, लेकिन आपको इन्हें इसी तरह से मिला के लिखने हैं। तो चलिए मैं इसे ऊपर कर देता हूँ यहाँ से। और अब है हमारे पास सवाल नंबर पाँच। क्या दिया गया सवाल नंबर पाँच, आप लोग पढ़िए इसे। सवाल नंबर पाँच में दिए गए हैं कि इतना और इतना के बीच में पांच परिमेय संख्याएं आपको लिखनी हैं, ठीक है। तो दो है और यहाँ पे नीचे दो, इसको हम तो उसको क्या लिखेंगे, चार बटा दो, और ये आ गए माइनस एक बटा दो, मतलब कि चार बटा दो और माइनस एक बटा दो के बीच में पाँच लिखना चाहिए। लिखिए क्या हो जाएंगे, तो चार बटा दो, तीन बटा दो, दो बटा दो, एक बटा दो, जीरो बटा दो, तो एक दो तीन चार पाँच हो गए। तो यही हो गए यहाँ पे आपके इसके आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पर।
दिया गया है कि संख्या रेखा पर इतना को हल कीजिए। तो इसके लिए भी हमें क्या बनाने पड़ेंगे, एक संख्या रेखा बनाने पड़ेंगे। तो ये हो गई हमारी एक संख्या रेखा, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एक संख्या रेखा। तो यहाँ पे होगा जीरो हमारा, होगा कि नहीं होगा। इधर हो जाएंगे हमारे एक, यहाँ पे हो जाएंगे दो, यहाँ हो जाएंगे तीन, माइनस एक, माइनस दो, चलिए इसमें इधर माइनस दो तक ही लेते हैं, इधर तीन तक ले लिए। ये हो गया जीरो। और देखिए नीचे चार है तो इसे हमें चार भाग में बांटेंगे, कितने लाइन देंगे, तो बिल्कुल सही तीन लाइन, ठीक है। तो चलिए अब इन्हें एक एक करके लिखते हैं। तो एक दो तीन और एक चार, ये हमारे एक हो गए, ये दो हो गए और एक तीन हो गए, ये माइनस एक हो गए, ये माइनस दो हो गए। तो पहले दो पूर्णांक एक बटा चार तक हमें जाने के लिए बोला गया, तो ये दो हैं, फिर उसमें एक घर हमको जाना है, मतलब कि दो पूर्णांक एक बटा चार हमारा ये होगा, होगा कि नहीं? बोलेगा हाँ सर ये तो होगा। फिर हमें उसमें एक माइनस एक पहले माइनस करना है, तो चलिए एक माइनस कर दिए, हम यहाँ तक आ गए, आए कि नहीं? बोलेगा हाँ सर आ गए। फिर हमें इसमें तीन बटा चार को माइनस करना तो एक दो तीन, तो फिर हम यहाँ तक आए, ठीक है। तो अंत में हम किस बिंदु पे पहुंचे, इस बिंदु पे, तो इसका क्या नाम है, तो बोले सर इसका नाम तो एक बटा चार है, तो ये होगा इसका आपके आंसर एक बटा चार। तो आपको इसी तरह से बनाने हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा पेज नंबर सत्तर यहाँ पे होता है समाप्त। तो चलिए पढ़ते हैं अपने अगले पेज पे, पेज नंबर इकहत्तर पे। तो पेज नंबर इकहत्तर का जो पहला सवाल है, वह पहला सवाल आप लोगों के स्क्रीन पे दिख रहा है। सवाल में दिया गया है, राकेश के पास दो मीटर तार का टुकड़ा है, वह इसमें से एक बटा चार मीटर तार का टुकड़ा काट लेता है, उसके पास कितना शेष बचेगा। कहने का मतलब है कि दो में से एक बटा चार काट लिया तो कितने बचेंगे, तो बिल्कुल आसान है, कितने बचेंगे, तो एक पूर्णांक तीन बटा चार बचेंगे, ठीक है। तो आप इन्हें नोट कर लीजिए। मुझे लगता है कि आप इसे सब निकालने के लिए जानते होंगे, इसलिए मैं आपको इसको इतना एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो निम्नलिखित आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो परिमाप बराबर क्या होता है, बिल्कुल आसान सा है, सभी भुजाओं का योग। मतलब इसमें हमको किसको जोड़ना है, पाँच बटा तीन, चार बटा तीन और दो बटा तीन। जब इन्हें जोड़िएगा कितने होंगे, पाँच चार नौ और दो ग्यारह, तो ये आपके हो जाएंगे ग्यारह बटे तीन मीटर।
ग्यारह बटे तीन मीटर। और जब आप इसे जोड़िएगा तो कितने हो जाएंगे, छः चार दस, दस बटा आठ होते हैं, तो दस दस बीस बटा आठ मीटर हो जाएंगे। और जब बीस बटा आठ को आप काटिएगा तो पाँच बटा दो आपके आंसर आएंगे। तो ये हो गए आपके पाँच बटा दो मीटर, ठीक है। तो चलिए ये दोनों सवाल आपके बन गए। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, सवाल नंबर तीन पे। सवाल नंबर तीन में दिया गया है, रेनू अपनी मासिक आय का तीन बटा पाँच भाग राशन पर, एक बटा पाँच भाग विद्युत खर्च पर व्यय करती है। यदि रेनू की मासिक आय इतना रुपये है तो बताइए रेनू अपनी आय का कुल कितना भाग राशन पर खर्च करती है। तो राशन पर तीन बटा पाँच, तो अट्ठारह हजार का तीन बटा पाँच निकालना है। तीन बटा पाँच, पाँच से काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह, तीस, बचेंगे छः पंचे हो गए तीस और डबल जीरो छत्तीस सौ। जब इन्हें गुना कीजिएगा तो कितने आएंगे, तो गुना करने पे जीरो जीरो छः तिया अठारह, तीन तिया नौ और एक दस, मतलब कि दस हज़ार आठ सौ रुपया वो खर्च करते हैं किस पे, तो राशन पे। तो आपको पूरा बना के दिखाना, छोटा छोटा लिख के बनाइएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है, रेनू अपनी मासिक आय का कितना भाग बचत करती है। ओके, तो देखिए तीन बटा पाँच कर दी खर्च राशन पे, एक बटा पाँच विद्युत पे, मतलब कि चार बटा पाँच तो खर्चे कर दी, तो कितना बचा, तो बोलेगा सर एक बटा पाँच बचा भाग, ठीक है। तो कितना भाग बचा, एक बटा पाँच भाग बचत करती है। तो चलिए बनाते हैं, देखते हैं उसे किस तरह से बनाएंगे। तो उसे बनाने का जो नियम है उसे ऐसे देखिए, देखिए पूरा खर्च को हम लोग बोलते हैं एक, तो अब एक में वो कितना खर्च कर रही है, तो तीन बटा पाँच और एक बटा पाँच, तो इसे घटा देंगे, मतलब कि एक माइनस चार बटा पाँच। और जब एक में चार बटा पाँच को घटाएगा तो आपको जब आंसर आएगा वो आएगा एक बटा पाँच। तो यहाँ पे एक बटा पाँच हो गया आपका सही जवाब, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे। आपका अगला सवाल, सवाल नंबर चार, जो कि आपके स्क्रीन पे दिख ही रहा है, तो आप लोग इसे पढ़िए। दिया गया है कक्षा चार में पचहत्तर बच्चों, कक्षा जो चार है उस कक्षा चार में आपके पचहत्तर बच्चों में से तीन बटा पाँच भाग बच्चों के ए ग्रेड, एक बटा पाँच भाग बच्चों के बी ग्रेड और एक बटा पाँच भाग बच्चों के सी ग्रेड हुए हैं। तो ये बी सी ग्रेड वाले बच्चों की अलग अलग संख्या ज्ञात कीजिए। ओके, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम निकालेंगे ए ग्रेड के बच्चों की संख्या। चलिए थोड़ा जूम कर लेते हैं।
ए ग्रेड। तो ए ग्रेड में देखिए कितना है, टोटल पचहत्तर बच्चा है, तीन बटा पाँच लाता है ए ग्रेड। पाँच से जब काटिएगा तो पंद्रह बार में कटेंगे और पंद्रह तिया होते हैं पैंतालीस, मतलब पैंतालीस बच्चा लाया आपका ए ग्रेड। दूसरा हम निकालते हैं बी ग्रेड का। बी ग्रेड का एक बटा पाँच आता है, मतलब कि पचहत्तर में एक बटा पाँच तो कितने हो गए पंद्रह। सी ग्रेड का भी एक बटा पाँच आता है तो पचहत्तर गुने एक बटा पाँच कितने आ गए, तो ये भी आ गए आपके आंसर पंद्रह। ठीक है, तो यहाँ तक हो चुके हैं आपके सारे सवाल सॉल्व। तो आप इन्हें इसी तरह से सॉल्व कर लीजिएगा। तो हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, जो कि है हमारा सवाल नंबर पाँच और दिख रहा है आप लोगों की स्क्रीन पे, आप लोग इसे पढ़िए। सवाल नंबर पाँच में दिया गया है एक पूर्णांक चार बटा पाँच मीटर तार के दो टुकड़े किए जाते हैं, इसमें से एक टुकड़े इतना मीटर की है, दूसरे टुकड़े की लंबाई क्या होगी। तो क्या निकालना है, दूसरे टुकड़े की लंबाई। तो हमें यहाँ पे दूसरे टुकड़े की लंबाई निकालनी है। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, तो टोटल है एक पूर्णांक चार बटा पाँच, उसमें से एक बटा चार कट गया। ठीक, तो कितने बचेंगे, तो देखिए कितने बचेंगे। तो जब आप इन्हें सॉल्व कीजिएगा तो आपको यहाँ पे जो बचेंगे वो आपको बचेंगे एक पूर्णांक सोलह में यदि पाँच चला जाता है नौ, तो एक पूर्णांक नौ बटा बीस मीटर तार बचेंगे। तो ये हो जाएंगे आपके आपके सही जवाब, यह हो गया। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर छः और आज के अंतिम सवाल पे। लेकिन अंतिम सवाल बताने से पहले एक बार आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दब रहा दिख रहा है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक बटन दबा के वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों को शेयर करें। और यदि आपको कोई समस्या है, कुछ पूछना है, कुछ जानकारी लेनी है तो या फिर कोई सजेशन देना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस सवाल पे, जो हमारा सवाल नंबर छः है, दिया गया एक पुस्तक की लंबाई चौड़ाई दी गई, इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे एक पुस्तक है, इसकी लंबाई चौड़ाई सब एक चीज़ दी गई है, हमें इसका परिमाप निकालना है। आपको पता है कि पुस्तक कैसा होता है, तो पुस्तक आयताकार होता है। तो चलिए परिमाप लिखा लेंगे। और आयत का आपको फॉर्मूला पता ही है, क्या होता है, दो गुने लंबाई, लंबाई कितना है तो बारह पूर्णांक एक बटा दो है, चौड़ाई दस पूर्णांक दो बटा तीन है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो दो हो गए, इसे हम लिखेंगे पच्चीस बटा दो, ठीक। ऐसा मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ, बत्तीस बटा तीन, इसलिए मैं अभी इतना डिटेल में नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट सॉल्व करके आप लोगों को बताते चलूँगा। तो दो हो गए, जब एलसीएम निकालेंगे तो छः आएगा, तो ये हो जाएंगे आपके पच्चीस दिया पचहत्तर और ये हो जाएंगे बत्तीस दूनी चौंसठ, ठीक है। और यहाँ पे तो आपके बराबर दो, जब आप इन दोनों को जोड़िएगा तो आपके नौ हो गए और ये तेरह हो गए बटा छः। जब इससे काटिएगा तो तीन बार में कटा, मतलब कि आपके आंसर आ गए एक सौ उनचालीस बटा तीन। आपके आंसर कितने आ गए, एक सौ उनचालीस बटा तीन is your correct answer. तो यहाँ पे आपको इतना बड़ा सब एक चीज़ नोट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं रखते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।